नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का The Study Line में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग current affairs के रूप में एक युद्धाभ्यास अर्थात सैन्य अभ्यास को देखेंगे कि कौन सा सैन्य अभ्यास किस देश के साथ होता है, क्योंकि current affairs में एक क्वेश्चन से यहाँ से भी रहता है एग्जाम में। तो आप लोग देख लीजिए, एक बार रिवीजन कर लीजिए। मैं आपको हर एक मंथ आपको अपडेट करते रहूँगा ताकि आप लोग रिवीजन करते रहें, ठीक है। इससे पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा। अगर आप लोग टेलीग्राम से नहीं ज्वाइन किए हैं तो आप लोग टेलीग्राम पे जाइएगा और वहाँ पे सर्च कीजिएगा The Study Line ऑफिशियल, तो आपको वहाँ पे मिलेगा, ज्वाइन कर लीजिएगा। इसका जो है मैं आप लोगों को नहीं बताता था टेलीग्राम के बारे में, लेकिन अब बता रहा हूँ, आप, आप लोग ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। चलिए, सबसे पहला युद्धाभ्यास है वो है सिम्बैक्स, ठीक है। देखिए नाम में ही छुपा है, एस से हो गया आपका सिंगापुर, आई से हो गया आपका इंडिया, ठीक है। तो सिम्बैक्स जो है किसका है, तो सिंगापुर और भारत, इन दोनों के बीच में सिम्बैक्स युद्धाभ्यास होता है। अगला है मालाबार, ठीक है। मालाबार में ध्यान ये रखिएगा फ्रेंड्स, इसमें जो है सबसे पहले शुरू में तीन देश ही था, ठीक है। कौन कौन सा, एक अपना देश भारत, दूसरा था इसमें जापान और तीसरा था ये अमेरिका, ठीक है। और जो नया जो लेटेस्ट जो मालाबार में जुड़ा है वो जुड़ा है आपका ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगर आपसे पूछे कि मालाबार युद्धाभ्यास में सबसे नवीनतम देश कौन सा इसमें जुड़ा है, तो आपको बताना है ऑस्ट्रेलिया का नाम, ठीक है। ऑलरेडी भारत, अमेरिका, जापान पहले से था मालाबार युद्धाभ्यास में, लेकिन अब जो है ऑस्ट्रेलिया भी इसमें जुड़ गया है, ठीक है। अगला युद्धाभ्यास है वो है कोंकण, इंद्रधनुष, अजय वॉरियर, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। ये सभी जो है भारत और यूके के बीच होता है, चाहे कोंकण हो, इंद्रधनुष हो या अजय वॉरियर हो। देखिए ये सभी मैंने आपको एक जगह लिख करके दिया है ताकि ध्यान में रहे, ठीक है, कि अजय वॉरियर हो गया, इंद्रधनुष हो गया, कोंकण हो गया, ये सभी जो आपका यूके के साथ होता है। देखिए इसमें जो कॉमन पार्ट होगा वो भारत सब में होगा, लेकिन आपको सिर्फ एक देश का नाम याद रखना है। जैसे कोंकण, इंद्रधनुष, अजय वॉरियर, इससे संबंधित कौन सा देश है, यूके है, ब्रिटेन। बाकी भारत तो अपने इसमें सम्मिलित है, ये कॉमन पार्ट है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, आगे वज्र प्रहार, टाइगर ट्रायम्फ। ये देखिए ट्रायम्फ यानी कि ट्रंप के नाम से एक तरह से हो गया, ठीक है, ट्रायम्फ यानी कि ट्रंप। और वज्र प्रहार ये जो है आपका अमेरिका के साथ होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला इंद्र, क्या है इंद्र, इंद्र जो है आपका किसके साथ होगा, रूस के साथ होगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। आपको पता है क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश कौन सा है, वो कहेंगे आप लोग रूस। आपको पता है भगवान में जो सबसे जो बड़ा है भगवान वो है इंद्र भगवान, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। तो इंद्र जो हो गया किसके साथ, तो रूस के साथ हो गया, ठीक है।
एक ज़रूरी सूचना फ्रेंड्स, अगर आप लोग SSC का स्कॉलरशिप टेस्ट लेना चाहते हैं या फिर इसमें आप लोग ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप लोग एवरी संडे 12 बजे जो है स्कॉलरशिप में ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये इंपॉर्टेंट इसलिए है आप लोगों के लिए क्योंकि यहाँ पे आपको स्कॉलरशिप मिलेगा। स्कॉलरशिप में क्या मिलेगा, अगर आप लोग इसमें भाग लेंगे तो 40 क्वेश्चंस दिया जाएगा और 50 मिनट का समय दिया जाएगा, ठीक है। इसमें भाग लेने के बाद अगर आप लोग रैंक लाते हैं, रैंक में क्या, अगर आप लोग रैंक 1 से 3 लाते हैं तो आपको एक साल का SSC का प्लस सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री में मिलेगा और ये आपको Unacademy Combat में मिलेगा, ठीक है। और इनका लिंक मैंने ऑलरेडी यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप लोग जाकर के चेकआउट कीजिए और ज्वाइन कर लीजिए।
अगला है वरुण। देखिए वरुण, शक्ति, गरुड़, डेजर्ट नाइन, ये सभी फ्रांस के पास है, ठीक है। देखिए आपको याद कैसे करना है इसको, याद ऐसे करना है कि वरुण की जो शक्ति है ना वो गरुड़ में है। किसमें? गरुड़ में। वरुण की शक्ति गरुड़ में है, ठीक है। वरुण की शक्ति गरुड़ में है, ठीक है। और वो क्या है? फ्रांस, यानी कि वो फंसता नहीं है। वरुण की शक्ति जो गरुड़ में है वो कभी भी नाइट में फंसता नहीं है, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। वरुण, आपको पता है गरुड़ उड़ने वाला चीज है, ठीक है। अगर रात भी हो जाएगा तो वो उड़ के चला जाएगा। तो ध्यान कैसे रखना है इसमें, ध्यान रखने के लिए आपको सीधा रखना याद कि वरुण की जो शक्ति है वो गरुड़ में है, इसलिए वो रात में कभी नहीं फंसता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ऐसे आपको ध्यान रखना है। आगे यहाँ पे, आगे यहाँ पे जायर अल बहर, जो कि दूसरा ही युद्धाभ्यास है, वो किसके साथ होता है? कतर के साथ होता है, जायर अल बहर, ठीक है, कतर के साथ होता है, ध्यान रखिएगा। देखिए यहाँ पे मैंने तीन ऐसे नाम लिखे हैं जो कि एग्जाम में आपके पूछे जाएंगे, ठीक है, ध्यान रखिएगा। आगे है जायद तलवार। जैसे ही तलवार का नाम बताया फ्रेंड्स, तलवार जो है आपका यूएई से संबंधित है, और अल बहर जो है आपका कतर से, और अल हिंद जो है आपका अरब, अरब सागर यानी कि सऊदी अरब से, ठीक है, अरब सागर नहीं सऊदी अरब से, ठीक है। तो इस तरह से ध्यान रख लीजिएगा। अल बहर आएगा तो कतर, तलवार आएगा तो यूएई, अल हिंद आएगा तो आपको सऊदी अरब, ठीक है, ध्यान रखिएगा। आगे यहाँ पे पिच ब्लैक, पिच ब्लैक में तीन देश हैं, कौन कौन सा? एक तो अपना देश रहेगा ही, साथ में ऑस्ट्रेलिया और इंडोनेशिया, ये दो देश और हैं, ठीक है। आगे मित्र शक्ति और स्लीनेक्स, देखिए स्लीनेक्स में एसएल से तो हो गया आपका श्रीलंका, I N से हो गया आपका इंडिया। तो स्लीनेक्स में तो इंडिया और श्रीलंका ऐसे ही छुपा है। और आपको पता है मित्र देश, और जो बगल में जो अपना देश है श्रीलंका, वो एक तरह से मित्रता में अच्छी मित्रता निभाती है, ठीक है, श्रीलंका, इसलिए यहाँ पे मित्र शक्ति जो है उसी के साथ होता है। और श्रीनेक्स जो आपका इसमें नाम ही छुपा है श्रीलंका और इंडिया का। अगले यहाँ पे, अगला यहाँ पे ऑसिनडेक्स, ठीक है, ऑसिनडेक्स से हो गया आपका ए यू एस से क्या होता है ऑस्ट्रेलिया, I N D से क्या होता है आपका इंडिया। तो ऐसे ही आपको नाम पकड़ में आ गया।
आगे यहाँ पे खंजर, खंजर देखिए, खंजर जो है आपका किर्गिस्तान हो जाएगा, काजिंद जो है आपका कजाकिस्तान हो जाएगा और डस्टलिक जो है आपका उज्बेकिस्तान हो जाएगा। और डस्टलिक जो हो रहा है फ्रेंड्स वो रानीखेत उत्तराखंड में हो रहा है, ठीक है। देखिए ध्यान ये रखना है फ्रेंड्स, जो भी मैं आपको बता रहा हूँ उसको ध्यान जरूर रखिएगा, ठीक है। खंजर पूछा जाए तो खंजर जो आपका किर्गिस्तान, ठीक है, किर्गिस्तान। काजिंद बोले तो कजाकिस्तान, काजिंद कजाकिस्तान, डस्टलिक उज्बेकिस्तान, ठीक है। ये तीनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा, स्क्रीनशॉट्स ले लीजिए। आगे यहाँ पे सूर्य किरण, ठीक है, सूर्य किरण देखिए आपने नेपाल का फ्लैग देखा होगा, ठीक है, नेपाल का फ्लैग, उसमें एक तरह से सूर्य जैसा बना हुआ है, ठीक है, तो आपको ध्यान रख लेना है कि सूर्य किरण आएगा तो नेपाल लगा देना है, ठीक है। आगे यहाँ पे सिटमैक्स, देखिए यहाँ पे भी नाम छुपा है, एस से सिंगापुर, आई से इंडिया, टी से थाईलैंड, ठीक है। तो सिंगापुर, इंडिया और थाईलैंड के बीच में कौन सा होता है? सिटमैक्स। यहाँ पे अगला क्या है? इन ए यू नेफ फोर, क्या है? इन ए यू नेफ फोर, ठीक है। देखिए यहाँ पे आपको I N से तो सीधा आपको पता चल गया इंडिया, ए यू से आपका यूरोपीय संघ, ठीक है, इतना आपको ध्यान रखना है। और नेव मतलब हो गया आपका नेवी के लिए है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो इन ए यू नेव फोर ये जो है इंडिया और यूरोपीय संघ के बीच है, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका जिम्बेक्स, नाम से पता चल रहा है जापान और इंडिया, ठीक है, जिम्बेक्स। और धर्म गार्जियन ये भी जापान के साथ है। आगे है बोंगो सागर, ये नाम से ही आपका बंगाली लग रहा है तो बांग्लादेश हो जाएगा। समप्रीति, तो यानी कि यहाँ पे प्रीति है, प्रीति वर्ड आएगा तो आपको बांग्लादेश लगा देना है, ठीक है। अब बोंगो सागर नाम से ही सुना, सुनने में लग रहा है ये बंगाली है। आगे हैंड इन हैंड, तो हम लोग चाइना को क्या करते हैं, हैंड ही हैंड, यानी कि वो हाथ, यानी कि हाथों से ही उस, उसे हम लोग देख लेते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा, हैंड ही हैंड, उसको ऐसे ही हम लोग हाथ से ही उसको उससे मुकाबला कर लेते हैं, ठीक है, उसके लिए हथियार निकालने की कोई ज़रूरत नहीं है। हैंड इन हैंड यानी कि हाथ से ही हम लोग मुकाबला कर लेते हैं, किससे, चाइना से, ठीक है, तो ये ध्यान रख लीजिएगा। आगे यहाँ पे समुद्र शक्ति, क्या है, समुद्र में जो शक्ति दिखानी होगी फ्रेंड्स, तब आपको इंडोनेशिया से युद्धाभ्यास करना पड़ेगा, ठीक है। समुद्र की शक्ति किस जो है कहाँ पे देखने को मिलता है, इंडोनेशिया में, ठीक है। देखिए इंडोनेशिया और भारत के बीच में युद्धाभ्यास होता है समुद्र शक्ति, आपको पता होगा इंडोनेशिया जो है बहुत सारे द्वीपों से मिलकर के बना है और वो आप कहाँ से, समुद्र में ही है, यानी कि द्वीप है तो समुद्र के बीच में होगा, तो ये जो है समुद्र की शक्ति जो है किसमें है, इंडोनेशिया में है, ठीक है, ऐसे आप लोग याद रख सकते हैं। आगे मैत्री 2019 में हुआ था, ये भारत और थाईलैंड के बीच हुआ था, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। आगे यहाँ पे नोमेडिक एलिफेंट जो कि 2019 में हुआ था, भारत मंगोलिया, ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है। तो इस तरह से मैंने आपको सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करा दिया। उम्मीद है ये सभी आपके लिए युद्धाभ्यास या सैन्य अभ्यास एक साथ एक ही जगह पे मैंने सभी को सम्मिलित करके रिवीजन करा दिया। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।